हेलो फ्रेंड्स और व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज आपके लिए अ, कुछ टॉपिक्स लेके आया हूँ, जैसे कि school games federation of India, all India university games और world university games. इसके बारे में आज थोड़ा डिस्कस करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। School games federation of India, इसमें क्या होता है कि हर साल जो स्टूडेंट्स होते हैं below fourteen year age, below seventeen and under nineteen, ये इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और ये बात करेंगे तो ये फॉर्म कब हुई थी school games federation of India, तो 1954 में school games federation of India formed हुई थी। 1954 दिसंबर में ये बनी थी। और इस क्या ऑब्जेक्टिव था कि कंपटीशन ऑर्गेनाइज करे लड़के और लड़कियों के लिए नेशनल लेवल पर, राष्ट्रीय स्तर पर। और इसमें क्या होता है कि साथ में जो स्कूल स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स होते हैं, जो कि क्लास थर्ड से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, वो एज ए प्लेयर पार्टिसिपेट कर सकते हैं national school games में, या फिर जैसे आप school games federation of India के द्वारा जो कंडक्ट की जाती हैं गेम्स उसमें। ये 1954 है, जैसे पहले बात की 1954 में ये सेटअप हुई थी दिसंबर में। और इस, इसको जो रिकॉग्नाइज करता है वो है ministry of youth affairs and sports and the government of India, ये इसकी रिकॉग्निशन बॉडी है। अब बात करेंगे, और ये जो sgfi है ये हर साल होती, होती है, लेकिन लास्ट ईयर से ये थोड़ी ये पोस्टपोन चल रही है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन के कारण। तो अभी बात करेंगे ऑल इंडिया यूनिवर्सिटीज़ की। ऑल इंडिया यूनिवर्सिटीज़ वैसे तो जो, अ, जो फाउंड हुई थी ये 1925 में हुई थी, लेकिन और ये किसके लिए होती है, ये कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए होती है। इसमें एज लिमिट क्या रहती है, ये 28 साल तक, पहले तो इसमें एज लिमिट नहीं थी इतनी, अ, पहले 28 साल से ऊपर वाले भी पार्टिसिपेट कर सकते थे, लेकिन, अ, कुछ सालों से जो एज लिमिट है वो बताई गई है 28 साल। और इसमें जितने भी, और इसमें 28 साल से जो भी, अ, नीचे हैं, अ, जहाँ 28 साल से हैं, वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते, कर सकते थे। लेकिन, अ, बास्केटबॉल और फुटबॉल में सिर्फ अपर एज लिमिट जो है वो 25 इयर्स का था, जो, अ, world university games के रूल्स के अकॉर्डिंग।
जैसे कि 1925 में ये फॉर्म्ड हुई थी और फर्स्ट इंटर यूनिवर्सिटी जो टूर्नामेंट थी कब फॉर्म हुई थी तो 1940 में 1940 में। और इसमें जो कि सिर्फ athletics, hockey and tennis games इसमें ऑर्गेनाइज की गई थी। Punjab, Allahabad and Patna were the champions in tournaments के चैम्पियन रहे थे। अब बात करेंगे वर्ल्ड यूनिवर्सिटी, और इसमें जितने भी हैं ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी में जित जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं और उनके अंडर जितने भी रिकॉग्नाइज कॉलेज होते हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और उनमें से और लास्ट और अब बात करेंगे world university games की। तो पहली जो world university games जो हुई थी तो वो पेरिस में हुई थी 1923 में। पेरिस ने होस्ट किया था फर्स्ट world university games को। और ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी जो है वो कब मेंबर बनी थी international university of sports federation की? तो ये 2016 में, 2016 में आप कह सकते हैं। और व्यूअर्स, ये थी आपकी इसके रिलेटेड थोड़ी इंफॉर्मेशन यूनिवर्सिटी गेम्स को लेकर, स्कूल गेम्स को लेकर, world university games को लेकर। <clears throat> जैसे कि आप ये डेट्स आप याद रख सकते हैं ताकि कभी भी आपको पूछी जाए तो आप इसको आंसर देने में सक्षम हो। तो जैसे कि ये वर्ल्ड यूनिवर्सिटी का मेंबर कब हुआ था, तो 2016 में ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी मेंबर बनी थी। तो world university games 1940 में, एक मिनट, और इंटर यूनिवर्सिटी जो फर्स्ट टूर्नामेंट थी वो 1940 में, 1940 में inter university, first inter university की जो टूर्नामेंट थी वो हुई थी, स्टार्ट हुई थी। और world university games पहली बार नाइनटीन उन्नीस सौ तेईस में हुई थी पेरिस में। सो व्यूअर्स, ये थी आज के लिए शॉर्ट वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आगे अपडेट के लिए। So thanks for the watching. जय हिंद, जय भारत।